besan cheela तो आप लोगों ने अपने घरों में बहुत बार बनाया होगा और बहुत बार खाया होगा। एक बार इस मेरे नए तरीके से आप बेसन चीला बना के देखें। ये बेसन का चीला आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।
हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूं उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं या फिर यूज़फुल लगती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो besan cheela बनाने के लिए सबसे पहले हम उसका बैटर बनाएंगे। तो उसके लिए एक मिक्सी के जार में एक कप हम बेसन ले लेंगे। उसी कप से नाप के हमें एक चौथाई कप सूजी लेनी है। आप घर का कोई भी कटोरी या कप सेट कर लें, उसी से मेजरमेंट करें। साथ ही हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच हम हींग डाल देंगे। इससे स्वाद भी अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी ये अच्छी होती है। अब उसी कप से नाप के हम एक कप इसमें पानी डाल देंगे। अब हम जार का ढक्कन लगा देंगे और मिक्सी चला के हम इसका एक अच्छा सा घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारा घोल बन के तैयार हो चुका है। एक कप बेसन के लिए एक कप पानी डालें, ये एकदम perfect मेजरमेंट है। अभी जो घोल हमने बनाया है इसे एक मिक्स बड़े मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे साइड में रख देंगे रेस्ट होने के लिए, जिससे कि हमारा बेसन बहुत अच्छे से फूल जाएगा और हमने जो इसमें सूजी डाली है वो भी अच्छे से फूल जाएगी। यहाँ पे मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं, जिसमें मैंने लिया है एक प्याज, एक छोटी शिमला मिर्च और एक टमाटर, जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं। अब इस तरह का चॉपर तो सबके घर में होता ही है, तो हम क्या करेंगे, इन सारी सब्जियों को एक साथ इन चॉपर में डाल देंगे और इसको बारीक चॉप कर लेंगे। अगर आपके पास इस तरह का चॉपर नहीं है तो आप इन सारी सब्जियों को कद्दूकस करके या फिर बारीक बारीक काट के भी ले सकते हैं। बस ध्यान रहे कि हमें सारी सब्जियों को एकदम फाइन चॉप करके लेना है। तो मैं इस तरह से यहाँ पे इसे इस वाले चॉपर में चॉप कर लूँगी, जिससे कि सारी सब्जियाँ अच्छे से चॉप हो जाएंगी। ये देखिए सारी सब्जियाँ हमारी बहुत अच्छे से एकदम बारीक बारीक कट गई हैं। अगर आपको लगता है कि इन सब्जियों में पानी हो गया है तो आप चाहें तो इन सब्जियों को एक बार निचोड़ के भी ले सकते हैं, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो निकल जाएगा। साथ ही मैंने यहाँ पे 100 ग्राम के जितना पनीर लिया हुआ है। आप चाहें तो पनीर ले सकते हैं या फिर छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो पनीर की जगह पे आप चाहें तो इसमें चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसके लिए एक मसाला रेडी कर लेंगे। तो मसाले के लिए मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना कुटा जीरा पाउडर लिया हुआ है मैंने, आधा छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच मैंने चाट का मसाला लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको टेस्ट करके देख लेंगे, अगर आपको इसमें नमक कम लगता है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक मिला रही हूँ, क्योंकि चाट के मसाले में भी नमक है तो इसलिए मैंने नमक पहले नहीं मिलाया था। ये हमारा मसाला बनके रेडी हो गया है। यहाँ पे हमारे घोल को रखे हुए भी 10 मिनट हो गए हैं और घोल हमारा एकदम अच्छे से रेडी हो गया है। देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की होनी चाहिए, ना ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना ही पतला होना चाहिए। तो ये बैटर हमारा बन के रेडी हो गया है। तो चलते हैं हम इसका चीला बनाने की तरफ। चीला बनाने के लिए मैंने तवा यहाँ पे पहले से ही एक गर्म करने के लिए रख दिया हुआ है। तवा जब अच्छे से गर्म होगा तब हम इस पर क्या करेंगे, थोड़े से ऑयल से, मतलब एक या दो बूंद तेल से हम इसको इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। फिर एक टिश्यू पेपर या फिर किचन टॉवल लेके हम इस तवे को बिल्कुल अच्छे से सुखा लेंगे, जिस पे इस पे कोई तेल की या फिर पानी की या फिर कोई डस्ट इस पे ना रहे। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से इसको पोंछ लिया है। अब एक कड़छी भर के हम इसमें बैटर डाल देंगे। आप कप से भी डाल सकते हैं या फिर कटोरी से भी बैटर डाल के इस तरह से इसको गोल गोल घुमा दें। बहुत अच्छे से फैल जाता है। बस ध्यान रहे कि तवा अच्छा गर्म होना चाहिए और ऊपर से इस तरह से तेल लगा दें। ऊपर से हमें इस पे तेल लगाना है, नीचे तवे पे तेल नहीं लगाना है। तेल लगाने के बाद ये जो सब्जियाँ हमने बारीक चॉप करके रखी थी, ये इसमें इस तरह से फैला देंगे। पनीर जो हमने कद्दूकस करके लिया है, वो भी इस तरह से डाल देंगे इसमें। आप चाहें तो पनीर के साथ साथ चीज़ भी डाल सकते हैं, चीज़ भी बच्चों को बहुत पसंद आता है। और ये जो हमने मसाला बना के रखा है, ये भी हम इस पर स्वाद के अनुसार डाल देंगे। अब हल्के हल्के हाथ से हम इन सब्जियों को इस तरह से प्रेस कर देंगे। ये देखिए, जिससे कि जब हम चीला उठाएं तो ये सब्जियां इस पे से निकलेंगी नहीं। बस एक से दो मिनट तक के लिए हम इसको सिक जाने देंगे, फ्लेम को मीडियम रखेंगे। यहाँ पे तवा थोड़ा सा बड़ा है और गैस का जो बर्नर है थोड़ा सा छोटा है, तो इस तरह से घुमाते हुए हम इसको चारों तरफ से सेक लेंगे। जैसे ही ये सिक जाएगा, इसके किनारे अपने आप ही छूट जाएंगे और आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छे से सिक चुका है। तो बस अब हम इसी स्टेज पे इसको गैस पे से निकाल लेंगे। अब आप चाहें तो इसको इसी तरह से सर्व कर सकते हैं या फिर इसको थोड़ा सा फैंसी लुक देने के लिए, जिससे कि बच्चों को बहुत अच्छा लगे, मैं यहाँ पे इसको इस तरह से स्ट्रिप्स में कट कर रही हूँ। ये जो पिज़्ज़ा कटर आता है, इससे इसको कट कर लेंगे। आप चाहें तो चाकू से भी इसको कट कर सकते हैं। इस तरह से कट करने से क्या होता है कि ये दिखने में और ज़्यादा अच्छा लगता है और जिसको भी आप सर्व करेंगे ना, ये और भी ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगता है। देखिए इस तरह से दिखने में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस तरह से besan cheela की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दें। Thank you.